नमस्कार मैं हूँ अरशा चौधरी और आप देख रहे हैं SS News City हलचल खबरों की शुरुआत करने से पहले नज़र डालते हैं आज की आप पर पंचायत भवन में शुक्रवार को भी जारी रहा मतदान कर्मियों का प्रशिख्षन जिला कारिक्रम अधिकारी ने किया पीठा सीन अधिकारी और कर्मियों को प्रशिक्षित मतदाथा जागरुकता को सयुक्त महिला मोर्चा ने निकाली וशाल स्कूटी रैली मुख्य विकास अधिकारी ने जंडी दिखा कर किया रैली का शुभारम मतदाता जाकरुकता अभ्यान के तहट टिमिट में कारिक्र मायुजित, शिक्षको और छात्र छात्राउने ली मतदान की शपत बहुजन समाच पार्टी की मुखिया मायवती पहुची मुरादबाद, विशाल जनसभा को संबोदित कर सपा कॉंग्रिस गडवन्दन और भाजपा पर साधा निशाना जिएसी ग्राउंड में मीन की विशाल जनसभा आयोजित, मीन के राश्ट्री अथियक्ष असदुद्दी नोवैसी ने जनता से मांगा साथ पंचैत भुवन में आज कुंदर्की और बिलारे विधान सभा छेत्री के मतदान कर्मियों को प्रक्षिक्षन दिया गया साथी मतदान कर्मियों ने अपने मत अधिकार का प्रियोग भी किया मतदान प्रशिक्षण के चौथे दिन बिलारी और कुंदरकी के मतदान कर्मियों को प्रशिक्षण दिया गया साथ ही मतदान के समय मतदाताओं को आने वाली समस्याओं का भी निराकरण किया गया मतदान कर्मियों को प्रशिक्षन जिला कारिक्रम अधिकारी अनुपमा शांडिले ने दिया साथ ही उन्होंने EVM मशीनों की विस्ति जानकारी मतदान कर्मियों को दी अगर वो नहीं आते तो मतदान अधिकारियों के समख शीठा सी अधिकारी अपने सेक्टर मैजिस्ट्रेट यह वहाँ पर कोई उपस्चित है इस्टेटिक मैजिस्ट्रेट या माइक्रो अब्जरबर जो भी रहेंगी उन्हीं के साथ मोगपोल संपन करेंगे प्रेशन का जवाब मिल गया संशोगित है यह वाली चीज़ यह दोहजार सूला की जो पुस्ट्रकें आप लिए हुए हैं जिन लोगों को मिली है उसमें इन मतों की संथ्या पचास होजएगा पचास मत मोगपोल की समय पचास बराबर बराबर का मतलब यह है कम से कम ऐसा ना हो कि कोई अभिकरता अगर किसी का उपस्रिप नहीं है तो उसके पक्षमें वोटी नायंग डाली जाए और दो कोई कह दे कि पचास को पचिस पचिस बराबर बराबर आए उत्रा बाट दीजे रिमेनिंग जो बचेगा उसको नोटा का बटन दबाए अंदर ना बैठा के बाहर बैठा है ऐसे इस तांटर जाँ उत्रड़िया को देख सकी लेकि किसी भी इसकोटी में इसी बोटन दो वोट रास करते हैं आदे हैं आज़े तो रास के इस तब के जिदा में मशीन की पैचार पच्ची नाम से स्लिप्स आपकी सामद्वी में दीए इस अफसर पर कुंदर की और बिलारी के तमाम मतदान कर्मी और प्रशिक्षन अधिकारी मौजूद रहे कौसर अली, SS News, मौरादबार मतदाता जागरुकता के क्रमी शुक्रवार को सैंक्त महिला मोर्चा के बैनरतले शहर भर की विभिन संस्थाओ से जोड़ी महिलाओं ने एक स्कूटी रेली निकाली इस रेली का शुभारम डॉक्टर उजवल कुमार ने किया मतदाता जागरुकता को लेकर एक स्कूटर रेली मिशन कंपाउंट से शुरू होकर सील गुप्ता नेत्र संस्थान तक निकाली गई इस स्कूटर रेली का शुभारम जिलावे का सदिकारी डॉक्टर उजवल कुमार ने ज़ंडा दिखा कर किया लुड इंढाने ज़ंगा ऑर वो यह dh कहें कि चक्र पे लन बटवाएंगे पीटने को और तो और एह कहें हैं हमारी बस्ती में वाइफ लगवाएंगे भई वाइफ आरे पगले वह वाइफ नहीं होता वह वाइफ वाइफ होता है और तु सुन ले अगर तूने अपने मालकिन के कहने पर ज्यादा उर्ट पाटांग हरकत करी तो समझे रहना तहीं तांगे तोड़ दूँगा और जब धपा तो तूँ वही लगाएगी जहां हम कहेंगे और भाईया जी को इसाना है समझी है यही समझे रहना वोट करो वही वोट करो अप लोग यहाए गत कि अपने उद्बोधन से सबको संबोधित किया और सबको आगरह किया है कि हम लोग 100% वोटिंग की तरफ बढ़े हैं हम लोग ethical वोटिंग करें मूरल वोटिंग करें और जो कैनेट हमें अच्छे लगते हैं उनके दरफ हम लोग मत्दा आना करें मैं मुरादाबाद के सभी मत्दाताओं से अफिल करना चाहूँगा कि 15 फर्वरी का दिन समयाद रखें 15 फर्वरी मुद्वार को सुबह 7 बजे से लेकर 5 बजे तक मत्दान होगा उस दिन अपने घर से निकलें और लाइन में खड़े होंकर एक-एक करके मत्दान जरूर कर महिलाओं की इस रैली का नेतरत्व, सीयल गुपता नेतर संस्थान की चेयर परसन शिखा गुपता और नीधी गुपता ने किया साथ तारिक से हमने संथ महिला संगठन ने ये वीड़ा उठाया था कि हम महिलाओं में मत्दान के लिए जागरूपता लाएंगे तो आज हमने उसी के कॉंटेक्ट में एक एक रैली निकाली जिसमें हमारी संथ केला संगठन की बहुत सारी महिलाई थी मेतोडिस गर्ल्स दिन्तो कॉलिज की स्टुडेंट्स थे और भी कई स्कूल की बच्चियां थी जिन्होंने इस रैली में भाग लिया और इसका समापन जो है वो कमिशनर सर के द्वारा सील गुपता आई इंस्टिट्यूट के प्रांगर में हुआ मेरा मानना है कि मत आन जागरुपता ये एक बहुत बड़ा अभियान है और महिलाई के लिए खास करके मैं तो को इस तरीके से देखती हूँ कि जिस तरीके से धर्म हमारे जीवन के लिए बहुत जरूरी है और धर्म हमारा तभी पूरा होता है जब हम किसी चीज का दान करते हैं तो धर्म हमारा वो पूरा होता है उसी प्रिकार से प्रजात अंतर के लिए हम लोगों का मतों का ये बहुत बड़ा दान है जो कि हमको आगे आके उस दिन करना चाहिए इस्रेली में 1.500 से अधिक महिलाओं ने प्रतिभाग किया, सायुक्त महिला मोर्चा से जुड़े सभी 18 कलबों के प्रतिनिधी इस्रेली में उपस्थित रहे। रैली के समापन पर मंदला एक तो एलवी अंकटेश्वर्डू ने कहा कि मतदाता जागरुकता अभियान में महिलाओं की महत्व पूर्ण भूमिका है। इस पर बड़ी गाराई से मोहले मोहले में चक्चा कराना पड़ेगा तो इसको इतना प्रेवित करना पड़ेगा कि वो उस दिन लाइन में दो गंटे भी खड़े हो जाए चार गंटे गड़े हो सकते हैं कि उसका क्या उसका स्पिर्ट पड़ा होने चाहिए उसका महत्व पता होना चाहिए जो दिके रिलीजिस प्रोक्राम में जाते हैं आप लोग दुर्गा पूजा में तो नौ दिन वरत रखते हैं रोज वहां पर पंड़ार में जाते हैं समय देते हैं लेकिन ये प्रजात तंतर में ये सबसे बड़ा महत्वपून गठना है ये पुड़ी राजयतंतर की सुद्धी करन निर्मान इसी वोट में वोट के उपर निर्बर है इतनी महत्वपून जीस के लिए क्या आग्मी दो चार गटे खड़ी नहीं हो सकता है इस नहीं खड़ जो वेक्ति ये अक्षम लोग है उनको जिन्दी जो की वोट डालने के लिए भी सभी लोग को प्रसिक्षित भी किया जा रहा है लेकिन ये के और हम लोग बोलने मातर से आत्मी तक वो पहुंचे अगने आप लोग को डालें अभी तक तो पड़े लिए लोग भी इसमें ख इस कारिक्रम का संचालन गरिमाज सिंग ने किया इस रैली में RSD Academy की प्राधनाचारिया डॉक्टर जी कुमार, सुमन कौशिक, डॉक्टर आशी खुराना आधी उपस्तित रहे कौसर अली, SS News, मुरादबाद कारिक्रम में मुख्य वक्ता के रूप में बोलते हुए, कमिशनर मुरादबाद, L.V. अंकिटेश्वर लू ने अपने अभी भाशन में छात्रों को संबोधित करते हुए कहा कि यदि छात्र छात्राओं को देश से प्यार है, तो उन्हें देश पचाओ अभियान में हिस्सा लेना होगा पर आमपूना कि मरिया का है, कौँ जाता हा पुड़ा पर सुना चैंगे ये जो है, आम लोग सबसे बड़ी बड़ा दुरभागी की अब इस विशेर सी बोल रहे जै, लोग ठीक से समझना ही नहीं चाते है यह सारा भिश्व विग्ञान पे चलता है, यह सारा सिरीनकी विञ्ञान से चलताह आ, हरचीज यह पूरी रिषी लोगों ने परिपासित किया है कि इंसान क्या है कि एग्यवाल्ग जी बहुत बड़े रिशी है कि यो एम विज्ञानमया यो एम विज्ञानमया प्राणिश्वधी अंकर जो तही पुषा है इसकी परिबाशा जाए यह विज्ञानमया है इंसान की परिबाशा है विज्ञान मैं है लेकर आदमी ज्ञान और विज्ञान के बदी मुझान नहीं है सबको बड़ी सुपरफिशियल इक्जिस्टेंस है आप लोग अधिकान से लोग पर टाइम किसमें जाता है एक मोबाइल लेकर रखे हैं पता हैं यहां पर करते हैं त इतने इदें बगवास करते हैं तुम कैसे मैं अपने पोटों उसको बेज लिया उसको पोटे हैं संद्धूर हो था करें करें तुमारे नाग नहीं है अब तुम्हारा दो ए नाथ तोड़ा ब्लंट हो गया है तुर्दी रुची है आप्ती जीवन अबसे बहले सेफ होना चाहिए आप आप जीवित रहने चाहिए इसी तरह से फिर जो जवाब हैं कवाद फ़र बनाएगे कुछ व्रवस्ता गरेंगे गाड़ी चली देगे यह आप्ती प्रोपर्टी और प्रोपर्टी को भी बहुत मैंको दिया लिया है इसी तरीके से उसमें बहुत साई योगर बाते कहीं लिए और इसी हवा में जो हमारी मन में होता है चार हमारी दोस्त कह रहे होते हम वही जाके कराते हैं जितना मैंने कहा कि गंश्री आपको एक लंबे समय विचार करना चाहिए क्या हम जो मंदान करने जाना जबूर है अब जो को मालम है हम सब लोग मैं समय को हम आप लोग में लेजमेंट के पोर्ट कर रहे है तो आप लोग एक लेवल से उपर है पांच बीया शटी बार मुका मिलेगा ऐसा बोड डालने का पहली बार ऐसा मुका आया है जब कि ये जबूर्ता घ्रान बोड डालने के लिए जबूर्ता सुनूप से सामने आये हैं और इसमें सभी आपकी बागेदारी की है जैसा भी मेरे लोड वक्ता ने कहा कि हमारे कमिशनर सहाब ने जगा जगा जाकर इस अभ्यान को चलाया है इसके अलावा भी हमारे जितने न्यूस पेपर्स हैं या अदर बाकी संस्थाएं ह कारिकरम के समापन के दौरान टिमिट के निदेशक प्रोफेसर विपिन जैन ने कहा कि आज सभी को संकल्प लेने का समय है कि वोट जरूर डालेंगे और परिवार, समाज और देश के प्रतियक व्यक्ति को वोट डालने के लिए प्रेरित भी करेंगे के बारे में उनको समझाया कि अपना मद्दान किस तरीके जब्रियों करें और मद्दान देना क्यों ज्यादा जबूरी है इसके बारे में विस्तार चर्चा की गई और आज हमारे इस कारिकरम के मुखे अधीदी मंडला एयुक शिरी वेंक्रिश वनुदे बी आरेम साथ थ में चुनना है चुनने का अधिकार हमारे लोगतंत ने दिया है और जादस ज्यादा मद्दान का प्रियोग किया जाए उन्होंने एक जामबल के माधिन से समझाया कि यदि किसी कॉंसिट्वेंसी में 4,00,000 मद्दाता हैं और 4,00,000 मद्दाता हुएं से 50% मद्दान होता है कि हम मानते हैं बहुत अच्छा होता है हमारे देश में तो केवल 2,00,000 मद्दाता वोट देने आए और अगर 2,00,000 मद्दाता मोट देने आगए अगर वहां पचार से जादा लोग खड़े हैं तो मद्दान बढ़ जाता है और मान लीजिए एक व्यक्ति जो 57,000 वोट पाक ये गौती चिंताजनक विशे है हमारे देश के लोगतानतिक के लिए लोगतानतिक स्थिति के लिए अगर स्कोर जब मद्दान का पर्तिश्र बढ़ाना चाहिए इसी के लिए सभी अथितियों ने ये निवेदन किया अनुरोद किया हमारे चाठ चात्राओं से कि वेख सभी पार्टियां चुना प्रहसार के लिए कोई कसर नहीं छोड़ रही है ऐसे में बसपा क्यों पीछ रहे शुक्रवार को बसपा सुप्रीमों मायवती मुरदबाद पहुंची और इक्विशाल जनसभा को संभोधित किया उन्होंने सपा कॉंग्रेस गडभंदन और पाके बहकावे में ना आए प्रदेश में सुशाचन की सरकार वसपा ही दे सकती है इसके साथ ही लोगों को अपना एजेंडा बताते हुए आज मायवती ने ये भी कहा कि अब उनकी नई सरकार में कोई नए पार्क मूर्तिया या इसमारक नहीं बनेगे क्योंकि ये कारे प इससे जरूरत मंद अपने हिसाब से अपने लिए सही चीज ले सकेगा वही मायवती ने सरकार बनने के बाद सपा के गुंडों को जेल भिजवाने की बात कही है यही नहीं अपने जिर परिचित अंदास से अलग मुरादबाद में मायवती ने वादो और लोक लुभावन की चड़ी लगाई मायवती ने कहा कि उनकी सरकार आने पर गरीबों की कल्यान की योजनाएं शुरू की जाएंगी करना किसानों का भकाया जल दिलाया जाएगा इसके साथ ही स्कूल में दूद विसकुट अंडा चना और पौश्टिक आहार दिया जाएगा मायवती ने कहा की बीजेपी आरक्षन खत्म करना चाहती है इसलिए किसी भी कीमत पर आप लोग बीजेपी को वोट ना करें सपा और भाजपा आपस में मिले हुए हैं मायवती यही नहीं रुकी उन्होंने प्रदेश की अखिलेश सरकार को भी नहीं बक्षा सपा परिवार के हालिया घटना क्रम पर मायवती ने कहा कि मुलायम सिंग ने पुत्र मोहों में शिवपाल को अपमानित करके बाहर किया शिफपाल खेमा चुनाओं में सपा को नुकसान जरूर पहुँचाएगा कॉंग्रेज और सपा गटबंदन पर मायवती ने कहा कि ये स्वार्थ का गटबंदन है शुकरवार को GIC मैदान में मजलिस इत्यादुल मुसलिमिन की एक जनसभा आयोजित की गई जिसमें मीम के सदर असदुद्वीन उवेशी ने विरोधी पार्टियों पर निशाना साधा चुनावी समर के चलते महानगर में नेताओं का जमावड़ा लगा हुआ है इसी कड़ी में आज GIC मैदान में औरलिंडिया मजलिस इत्यादुल मुसलिमिन की एक जनसभा आयोजित की गई जिसमें जनसभा के दोरान देहात मुरदबाद विधानसभा के प्रेधियाशी हाजी असलम अनसारी ने अपने वक्तवे के दोरान मुसलिम लीडर्शिप कायम करने की बात कही वही मीम के सदर एवं सांसद असदुदीन उवेशी ने अपने संबोधन में विरोधी पार्टियों पर तंच कसी विधानसभा चुनाओं में लगे सभी प्रत्याशी अपनी पूरी ताकत लगा कर जनता को अपने पक्ष में करने को जुटे हैं वही आज चंदर नगर में शिफसेना से मुरादबाज शहर से प्रत्याशी वीके सैनी ने घर घर जाकर जन संपर्क किया और अपने लिए लोगों का साथ मांगा मुरादबाज जनपद में दूसरे चरण के मतदान को लेकर राजनेतिक बयान बाजी का दौर चरम पर है एहमद हसन ने भाजपा पर निशाना साते हुए कहा कि केंदर में ऐसी सरकार है जो आने वाले पीडियों के लिए खतरनाक है मोदी को सबसे बढ़ा जूटा प्रधानमंत्री कहते हुए एहमद हसन ने कहा कि भाजपा ने तीन दफ़ा बसपा के साथ सरकार बनाई है और आज भी दोनों की मिली भगत है एहमद हसन ने आरोप लगाया कि बसपा की पिछली सरकार में बसपा ने किसी भी जिले में एक भी मुस्लिम को ना ही जिलाधिकारी बनाया और ना ही पुलिस कप्तान मायवती को जेल भेजने की धमकी देते हुए एहमद हसन ने कहा कि सपा की अगली सरकार बनते ही मायवती को जेल भेजा जाएगा मादभूत और उक्तर परदेश में अच्छी सरकार बनेगी चुकि उपर ख़दा की महरबानी से और जनता की वोटों से हम लोग एक बहुत मादभूत चुकि सरकार ने पूरे वादे किये हैं जतने वादे किये तो उनको लागू किया है और बड़ा विश्वास था इसले मतदाता जागरुकता रेली निकाली गई जिसमें लोगों को अधिक संख्या में मत का प्रियोग करने के लिए जागरुक किया गया जिला प्रशासन के साथ साथ नीजी संस्थाएं भी लोगों को बढ़ चड़ कर मतदान करने के लिए प्रयासरत हैं इसी के मदे नजर आज करूला इस्थित रहमत नगर पीर का बाजार दस सराए में राश्ट्रिय जागरुकता रेली निकाली गई रेली के दौरान लोगो अधीब इलाही, मोहमद समी, हारिश पाशा, राहत खां, कमरूल निशा, शीबा, इल्मा, इकरा, साइमीन, आईशा भी मौजूद रहे गुरुवार की रात मजोला थाना चेतर में उस वक्त थड़कम मज गया जब शहर विधान सभासे कॉंग्रेस जे के प्रितियाशी के आपहरण की खबर फैली, पुलिस ने मामला दर्श कर पूरे मामले की चानवीन शुरू कर दी है मजोला थाना चेतर के गागन का तिराहनिवासी गोपाल सेनी के बेटे राधेशाम सेनी, राश्विये कॉंग्रिस जे पार्टी से शेहर विधान सभासीट से उमीदवार है पीती रात वेह अपने समर्थवकों के साथ लाइन पार में प्रचार कर रहा था, इसी दौरान वेह अचानक गायब हो गया जैसे ही उसके गायब होने की सूचना शेतर में फैली, तो पुलिस विभाग में हरकम पमच गया अपरण हुए प्रत्याशी रादेशाम के परिजन एक प्रत्याशी पर अपरण कराने की आशंका जता रहे हैं फिल्हाल पुलिस ने पूरे मामले की जाट शुरू कर दी है समराट अशोकनगर में चल रही बाबा नीम करोली दुट्ते स्मृती उत्सव का समापन शुकरवार को हो गया समापन के दोरां सुंदर कांट वा भंडारे का आयोजन किया गया जिसमें भारी संख्या में भक्तों ने पहुँचकर धर्म लाग कमाया हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी बाबा नीम करोली इस्मृती उत्सव बड़े ही धूमधाम के साथ समराट अशोकनगर इस्तित बालाजी सिमेंट रोट पर मनाया गया जिसमें शुकरवार की सुभा सुंदर कांट कायोजन किया गया जिसमें कथावाचक राजकुमार गोस्वामी ने भजनों का ऐसा समा बांधा कि सभी भक्त भाविभोर हो गया सुंदर कांट के समापन के बाद विशाल भंडारे का भी आयोजन किया गया जिसमें भक्तों और इस्थानिये लोगों ने बाबा का प्रसाद ग्रहन किया और धर्म लाप कमाया आज के बुलिटिन में बस इतना ही कलफे राज जरोंगे और खबरों के साथ नमस्कार पंचाइद भवन में शुक्रवार को भी जारी रहा मतदान कर्मियों का प्रशिक्षन जिला कारिक्रम अधिकारी ने किया पीठा सीन अधिकारी और कर्मियों को प्रशिक्षित मतदाता जागरुकता को स्युक्त महिला मोर्चा ने निकाली विशाल स्कूटी रैली मुख्यविकास अधिकारी ने जंडी दिखा कर किया रैली का शुभारम मतदाता जागरुकता अभियान के तहट टिमिट में कारिक्रम अधिक शिक्षकों और छात्र छात्राउं ने ली मतदान की शपत बहुजन समाच पार्टी की मुखिया मायवती पहुची मुरादबाद विशाल जनसभा को संबोधित कर सपा कॉंग्रिस गटवंदन और भाजपा पर साधा निशाना GIC ग्राउंड में मीम की विशाल जनसभा आयोजित, मीम के राश्री अधियक्ष असदुद्दी नोवैसी ने जनता से मांगा साथ